सभी दर्शकों को नमस्कार। आज फिर पहुँचे हैं साध्वी देवा ठाकुर जी के पास और एक भविष्यवाणी दोबारा फिर कर दी। उस भविष्यवाणी से असंध विधानसभा में मच गया है तहलका। विधानसभा चुनाव 1 अक्टूबर 2024 को है और उससे पहले एक इंटरव्यू निकलता है, एक भविष्यवाणी की जाती है जिस प्रकार से लोकसभा चुनाव में की गई। तो सबसे पहले साध्वी जी नमस्कार।
आ, नमस्कार दिलबाग जी, कैसे हैं आप?
बढ़िया जी बढ़िया।
जी।
तो भविष्यवाणी, पॉलिटिशियन की भविष्यवाणी करनी शुरू कर दी क्या?
देखिए, अगर आपको हमारे शब्द, हमारी सोच, हमारी धरातल से जुड़े हुए लोगों की मेंटलिटी या सच को सच कह देना या कहीं ना कहीं पब्लिक की आवाज में आवाज मिला के बोलना आपको भविष्यवाणी लगती है तो साधु तो है ही है। शब्दों की बात है, गरिमा की बात है, तो मैं भी आप भविष्यवाणी समझिए, वो आपकी सोच है।
तो एक साध्वी का पॉलिटिक्स में इतना इंटरेस्ट, और वो इंटरेस्ट भी किसके साथ? पार्टी के साथ, समाज के साथ, कई बार समाज से परे भी।
बड़ा तीखा, बड़ा कड़वा, बड़ा स्पेशल एक सवाल है आपका। योगी आदित्यनाथ जी से लेके उसके बाद साध्वी और भी कई या और भी बड़े बड़े साधु संत, और आज तो हरियाणा की राजनीति में बात करूँ ब्रह्मचारी जैसे लोग जब आ सकते हैं तो साध्वी तो कोई अपने लिए कोई अपेक्षा नहीं कर रही, स्पेशली अपने समाज के लिए अपेक्षा नहीं कर रही। एक आम जन की आवाज और एक समाज की आवाज उठाने का काम करी, मेरा कौन सा निजी स्वार्थ है।
तो आपने भी तो कहा था भाई मैं टिकट लेकर के आऊँगी, मैं चाहती हूँ असंध असंध विधानसभा की सेवा करना।
आज भी मैं बाकी नेताओं की तरह किंतु परंतु या इधर उधर से कान पकड़ना मैं विश्वास नहीं रखती। मैं टिकट मांगती नहीं, हम तो टिकट जब आएगी ना थाली में परोस कर हमारे घर पर आएगी, आज भी इस विश्वास के साथ कहती हूँ। हम टिकट थोड़ी मांगेंगे, संत कोई माँगता थोड़ी है, संतों को तो दिया जाता है।
भाजपा में असंध विधानसभा में तीन दिग्गज नेता हैं, बख्शी सिंह विर्क, योगेंद्र राणा और जीले राम।
हाँ। जी।
आपने एक नाम ले दिया और दिग्गज नेताओं का क्या होगा? और मतलब एक वो भी ये कहेंगे आपको भी हमारा नाम क्यों लिया? फिर
साध्वी कोई प्लांट की हुई, कोई फंडिंग की हुई, कोई प्रोसेस के द्वारा या समाज के दबाव के द्वारा या किसी ऐसे संस्थान की या ऐसे दबाव की मालिक थोड़ी है। साध्वी देवा ठाकुर को लोग आज से नहीं, बीसों साल से मैं फील्ड में रहती हूँ, समाज में रहती हूँ और बात करती हूँ। मैं एक एक आदमी को, असंध के जितने गाँव हैं, जितने युवा हैं, जितनी माताएँ हैं, जितनी बहनें हैं, या आम टच में मैं लोगों के रहती हूँ। मैं कांग्रेस, बीजेपी या इनेलो की बात कहाँ कर रही हूँ। अगर आप बात घुमाकर फिराकर जिले राम शर्मा की कर रहे हैं तो जिले राम शर्मा 2004 से परिचित हैं मेरे।
और उस समय से परिचित हैं जब मीना मंडल जी सहकारी मंत्री होती थी, तब हमने उनका बगलामुखी किया था। उसके बीच में हमारी कभी मुलाकात।
और और कहाँ जाएँगे जी?
हम्म।
उनका क्या करोगे? मतलब समझे नहीं आप, आपका इंटरेस्ट है असंध विधानसभा में, हमने मान लिया।
हाँ। तो नीलोखेड़ी हमारा नहीं है क्या?
आपने ने
नब्बे विधानसभा हमारी नहीं है क्या? पूरा हरियाणा हमारा नहीं है क्या?
मतलब अब अब नब्बे के नब्बे विधानसभा की भविष्यवाणी चलेगी।
मेरी बात सुनिएगा, भारतीय जनता पार्टी में मैं मोह रखती हूँ, अच्छी बात है। सनातन की बात करती हूँ, अच्छी बात है। और भाजपा या संगठन अब की बार हारने के लिए टिकट किसी को नहीं देता, बलिदान भले किसी का हो जाए।
मतलब हर हाल में जीत होनी चाहिए। जो मैं पूछना चाह रहा, जो मैं पूछना चाह रहा वो आप बता नहीं रहे।
जीत होनी भी चाहिए।
मैं पूछना चाह रहा उससे अलग दो नेता हैं, पूर्व विधायक सरदार बख्शीश सिंह, योगेंद्र राणा, जिनका अपना एक वर्चस्व है, पैसे की कोई कमी नहीं।
हम्म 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 हम्म।
और
पैसे के आधार पर भारतीय जनता पार्टी के अंदर टिकटें मिलती कहाँ है? पैसे मायने रखता कहाँ है? परिवार है, वाद है कहाँ? समाजवाद है कहाँ? भारतीय जनता पार्टी तो निष्पक्ष भाव से हुड्डा की नीति की तरह थोड़ी है, खुद का और बेटे का ही चिंतन करें ना। भारतीय जनता पार्टी तो पीछे लाइन में बैठे व्यक्ति तक पहुँचने का प्रयास करती है। एक आम जन का बेटा, आम समाज का बेटा, गरीब मजदूर के बेटे को भी नेता बनाने का काम भारतीय जनता पार्टी करती है। और उस वर्ग से जो व्यक्ति आए, जो परिचित चेहरा आए, जो समाज की दुख में, दर्द में, जिसके गर्दन में सरिया ना हो, अहंकार ना छुए, उस व्यक्ति को अगर हम बना देंगे विधायक तो क्या बुरी बात है।
पंडित जिले राम शर्मा पार्टी के अंदर आए, पार्टी के नेताओं ने ये कहा अभी तो ए बी सी डी का भी नहीं पता, अभी समय लगेगा, पार्टी की 20 साल सेवा करनी पड़ेगी।
हम्म हम्म।
आप कह रहे हो पार्टी ने टिकट मतलब फाइनल है,
मैं विश्वास जताती हूँ असंध की जनता को, और मैं तो कहूँ नब्बे विधानसभाओं पे के सेंटर में आपकी बीजेपी की सरकार है, और उसी के आधार पर आप ऐसी कोई गलती नहीं करें जिससे कि आपके राज्य का, हरियाणा का आम जन की आवाज फिर ना सुनी जाए, विकास ना हो। उसी आधार पर मैं असंध में भी आना चाहती हूँ। असंध की जो बात करती हूँ, आपने बार बार कहा गोगी पे, बार बार कहा योगेंद्र राणा पे, वो दोनों बड़े अच्छे नेता हैं। योगेंद्र राणा जी हमारे पार्टी के जिला अध्यक्ष हैं, पुराने लंबे समय से सेवा कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, पर संगठन अब की बार वो देखना और वो करना चाहता है कि हारने के लिए नहीं लड़ना है, हारने के लिए टिकट नहीं देनी है।
मतलब समाज की तरफ भी नहीं देख रहे क्या?
साधु का एक साइड आप कहते हो कि साधु आप ठाकुर हैं, दूसरी समय कहते हो कि आप जाति की बात नहीं करिए, तीसरी बात कहते हो कि आप तो सबके हो। अगर हमारा कोई जाति समीकरण नहीं है ना, फिर नीलोखेड़ी विधानसभा से लड़वा दो ना, अगर जाति की बात नहीं करते हैं। आप ही लोग तो जाति की बात करते हैं, और जब मैं जाति से ऊपर उठकर जिले राम शर्मा की बात करती हूँ तो तुम कह रहे हो कि मैं जाति की बात करूँ। आप लोग स्टैंड लो ना, मेरा स्टैंड तो ठीक है, तो आप लोग अपना स्टैंड एक बार लेके दिखाओ।
मतलब आप ये कहते हैं व्यक्ति विशेष की खूबियों के आधार पर मिले।
यही है।
मैं कौन सा गीता पढ़ रही हूँ या मैं कौन सा रामायण के वाक्य बोल रही हूँ? मैं तो ये कहना चाहती हूँ, जिले राम शर्मा लोगों के दिलों में धड़कते हैं। जिले राम शर्मा एक उस गरीब परिवार से उस समय भी उठे जब घर में वाकई स्थिति बड़ी कमजोर थी। जिले राम शर्मा ने उस समय भी संघर्ष किया 2000 अपना चार पांच से पहले, जब जिले राम को जिले राम लोग मानते नहीं थे। तो मैं उस जिले राम की बात कर रही हूँ। आज वो बहुत सुंदर एक स्थान पे है और असंध की पसंद वो बने, मैं ऐसी शुभकामनाएं देना चाहती हूँ।
जन आशीर्वाद रैली है भाई, उससे पहले ये इंटरव्यू आप देख सकते हैं और हमने भी किसी चैनल पे देखा और किस तरीके से साध्वी जी ने एक नाम साफ साफ डिक्लेयर कर दिया और जिससे
बख्शीश सिंह, सरदार बख्शीश सिंह को लेके आपके माध्यम से, मीडिया के माध्यम से एक बड़ी चर्चा होती है कि संघ में उनका एक बड़ा स्थान है। उनके विरोध के बाद, किसान आंदोलन के विरोध के बाद, उनकी अपनी कौम के विरोध के बाद वो व्यक्ति डटा रहा। संघ में उनके रिलेशन पब्लिक से छुपे हुए नहीं है, पार्टी में उनके रिलेशन कितने मजबूत हैं छुपे हुए नहीं हैं। पर भारतीय जनता पार्टी इस समय आज के दौर, आज के माहौल, आज के विचलित माहौल में क्या देखना चाहती है, वो दाव नहीं खेलना चाहती। वो किसी कैंडिडेट को सिर्फ जाति के आधार पर नहीं देखना चाहती, वो जीत के लिए नब्बे विधानसभा पे टिकट देना चाहती है और उसके लिए जिले राम शर्मा बिल्कुल काबिल हैं।
सिख समाज पंद्रह टिकटें मांग रहा है जी, आप यहाँ से फिर सिख समाज की टिकट कट जाएगी, कैसे काम चलेगा?
अब मैं जो बोलने जा रही हूँ बड़ा विवादित हो जाएगा। अब मैं जो बोलने जा रही हूँ वो बड़ा आ, एक अजीब किस्म का माहौल क्रिएट कर देगा।
बोल दो जी, वो तो पहले आदतें बढ़ रही है।
आदत ऐसा नहीं कि मेरा सिर प्लास्टिक का है और ऐसा भी नहीं कि हेलमेट लगा के घूमती हूँ मैं। सिख समाज तो आरएसएस, बीजेपी, भगवा, सनातन धर्म विरोधी हो रहा है। सिख समाज फिर बीजेपी से किस मुंह से टिकट मांगेगा? मोदी जी की फोटो डालते ही तो सिख समाज की रगों में आजकल बीपी हाई हो जाता है। वो सिख समाज आरएसएस या बीजेपी से टिकट मांग कैसे सकता है?
वो ये कह रहे हैं भाई हमारी अठारह लाख वोटें हैं, हमारे को पंद्रह या अठारह तो टिकटें कम से कम दे, हम उस पार्टी के साथ जाएंगे।
बीजेपी की विचारधारा और आज के सिख समाज की विचारधारा तो कहीं मैच नहीं खाती। वो तो कहते हैं कि कुछक लोग तो इतने कट्टर विरोधी हैं कि बीजेपी का कहीं पोस्टर या सनातन का या भगवे का या कोई धर्म या भारत माता की जय बोलने, कुछ लोग तो तिरंगा नहीं लगाना चाहते। वो सिख समाज कैसे संभव नहीं है।
तो सभी सभी लोग थोड़ी बराबर होते हैं जी, बड़े हैं, मतलब सेवा करते हैं। कोरोना की यदि मैं बात करूं, हमने इन लोगों को देखा था, बहुत लोगों की सेवाएं करी, घरों तक सब्जियां पहुंचाई, दूध पहुंचाया।
जो जो मैंने सिख मैंने सिख समाज की पैरवाई की, मैंने सिख समाज की बात की, मैंने गुरु गोविंद सिंह जी की बात की, मैंने कहा राष्ट्रपिता अगर कोई हो सकता है महाराज श्री गुरु गोविंद सिंह जी महाराज हो सकते हैं।
जब बीमारी आई जब ये लोग आके करते हैं। हाँ आप बिल्कुल जी।
पर पॉलिटिकल अगर बात करते हो और पार्टियों की अगर बात करते हो, किसान आंदोलन के बाद परसेंटेज निकाल कर बात करिए, कितना सिख समाज है जो सनातन की और भारत माता की जय बोलने में गर्व महसूस करता है। आप बात करिए, अभी पंजाब में चुनाव होकर हटा है कि वहां का रिस्पॉन्स कितना आया है, वहां की बात करिए, एक खालिस्तानी को दो दो लाख वोट से जिता देते हैं, उसी पंजाब की मैं बात कर रही हूँ, उसी सिख समाज की बात कर रही हूँ मैं। जी।
हम तो न्यू गए पूछांगे है, मतलब आपके जवाब तो है, लेकिन आपने पीछे जब मैंने आपकी वीडियोस देखी थी, आपने बड़ा अच्छे तरीके से सिख समाज को बड़े एक अदा, अच्छे तरीके से देखा, लेकिन आज आप ये ये तरीका पॉलिटिकल अलग से है।
साध्वी के पास जवाब है। हाँ। पॉलिटिकल धर्म और पॉलिटिकल को कभी तो कहती है मीडिया जोड़िए मत और कभी कहती है छोड़िए मत। ये दोहरा चरित्र मेरा नहीं है, मेरा तो स्टैंड वही है। मैं आज भी सिख समाज की बात करती हूँ। पॉलिटिकल आधार पर अगर टिकट मांगते हो, वो बख्शीश सिंह वही आपका भाई था जब बख्शीश सिंह पार्टी में था और आप किसान आंदोलन में थे, वही बख्शीश सिंह है कि आपने उसके बेटे को भी नहीं छोड़ा, गाड़ी पे प्रहार किया, वही बख्शीश सिंह है आपने उसका विरोध किया, काले झंडे दिखाए, वही बख्शीश सिंह है कि आपने कितनी प्लानिंग की। अब उस बख्शीश सिंह के लिए टिकट मांगोगे या सिख समाज के लिए मांगोगे?
मतलब दोनों टिकटें गई और आपने क्लियर कर दिया कि एक टिकट। अब ये भी बता दो जीत क्या होगी, भविष्यवाणी तो करने लगे।
आज जिले राम शर्मा जी को भारतीय जनता पार्टी बड़े सह सम्मान के साथ टिकट देती है, तो मैं चाहती हूँ 20 से तीस हजार प्लस, इतना मेरा अंदाजा है। मेरा खुद का अपना वर्चस्व युवाओं में, महिलाओं में, समाज में, गांव में, पांच से सात गांव तो ऐसे हैं असन्ध_विधानसभा में कि जो हमारे हृदय में रहते हैं। एक आवाज पर हजारों लोग हमारे यहाँ कार्यक्रम में पहुंचते हैं और मैं पहुंचती हूँ तो, तो पहुंचने का दम रखते हैं। अगर जिले राम शर्मा को टिकट मिलती है तो फाइनल है जीत।
कांग्रेस के शमशेर सिंह गोगी ने पिछले पांच सालों में काफी काम किए हैं, लोगों के साथ तालमेल रहा है और आपकी बात है पॉलिटिक्स समीकरण जब बनेंगे तो नहीं मानते, मतलब टक्कर होगी, ये भी नहीं मान रहे।
अभी कल एक मीडिया कर्मी ने मुझसे सवाल किया, आ, कहा कि गोगी जी अपनी हरियाणवी में बोला टक्कर मारेंगे। अब मैंने उनको हंसते हुए एक बात कह दी कि देखिए खुद का वेट उठता नहीं है, टक्कर मारने के लिए बड़ा दम चाहिए, पहले फिट होना चाहिए और फिर टक्कर मारनी चाहिए। अब ये थोड़ी ना भाई तुम किसी में अगर सौ किलो वेट है वो सीधी खा टक्कर मारेगा, टक्कर नहीं मार सकते गोगी जी। मैंने पिछले दिनों देखा कांग्रेस का एक कार्यक्रम चल रहा था करनाल में, वो रिक्शा में बैठे रिक्शा पलट गई होती है, वो तो असंध पलट जाएगा ऐसे तो।
एल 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 भी है जी, और जब विधानसभा में आवाज उठाते हैं तो पता लगता है भाई असंध का कोई बोल रहा है।
अब सैलजा गुट के हैं कि हुड्डा गुट के हैं एलएलबी, बताइए ना आप। सैलजा डिसाइड करेगी उनकी टिकट या हुड्डा साहब डिसाइड करेंगे उनकी टिकट? और उनकी टिकट डिसाइड करेंगे तो क्या भला बाप बेटे
टिकट, टिकट तो फाइनल हो गया।
अरे भैया, अब मैं क्या आपको बताऊं, असंध की पसंद कौन बनेगा वो आने वाला समय बताएगा। अब बोला नहीं मेरे बाल कितने हैं, रुक जा थोड़े दिन आगे आ जाएंगे, बस रुक जाओ तुम भी और मैं भी।
भाई ये है साध्वी देवा ठाकुर, जो मन में आता है वो बोलती हैं। और
मैं बोलती नहीं हूँ, मैं करती हूँ। पिछले लोकसभा चुनाव के अंदर जब माननीय मुख्यमंत्री रहे थे मनोहर लाल खट्टर जी, और उस समय हमने बोला था दो लाख प्लस से जीतेंगे, वो जीते। और जो हमने भारतीय जनता पार्टी के लिए लगातार पिछले दस साल में काम किया वो डंके की चोट पे किया। और आज फिर आपसे कहते हैं, जिस दिन हम चुनाव लड़ने की बात करेंगे ना, नेताओं की तरह नहीं कहेंगे जी हमें कोई टिकट देगा हम लड़ लेंगे, ना जी हम नेता नहीं हम तो बेटे हैं। हम उस दिन फिर नेता की तरह चुनाव लड़के दिखाएंगे और आपके सामने लड़ेंगे और जमीन पे लड़ेंगे।
और एक ऐसी भविष्यवाणी कर दी है जिससे असन्ध_विधानसभा में कल के बाद भूचाल आ चुका है। आपकी राय क्या है, कमेंट जरूर कीजिएगा, क्योंकि पॉलिटिकली जो सब कुछ होता है उसके
मैं राजपूत समाज से हूं तो इसका मतलब ऐसा नहीं है कि मैं राजपूत समाज राजपूत समाज के लिए टिकट मांगूं।
नाराज भी होंगे, नाराज भी होंगे।
ऐसा नहीं है कि कोई ब्राह्मण परिवार से तो ब्राह्मण ही उसके लिए टिकट मांगे। भारतीय जनता पार्टी का जो विवेक है, जो सोच है, जो समझ है, जो विस्तार है, विश्व की बात जो करने वाली पार्टी है, वो टिकट उस व्यक्ति को देना चाहते हैं जो जीत की ओर मुख करे, क्योंकि नब्बे विधानसभा पे अब की बार दाव नहीं खेलना, जीत के लिए टिकट देनी है, बलिदान भले किसी का हो।
जीतना है मतलब जो सरकार ने वादे किए हैं उनसे आप संतुष्ट हैं, भाई सब कुछ ठीक चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है,
क्या ठीक नहीं चल रहा है?
सब कुछ ठीक।
आप जिस कांग्रेस की बात कर रहे हैं, लोग मजबूत हो रही है हरियाणा के अंदर, वो अपना अध्यक्ष नहीं बना पाते, वो हुड्डा साहब अपना कैंडिडेट नहीं उठा पाते, उसके पास तो पच्चीस से तीस लोग थे, उसके बाद हुड्डा साहब उनकी खुद की मिली भगत है। हुड्डा साहब तो अंदर खाते वाकई बीजेपी का ये एक, आ, मैं कहूँ किसी न किसी तिरंगे में, झंडे में, कहीं ना कहीं, बस क्या बोलना, बोलना नहीं चाहती मैं।
भाई साध्वी देवा ठाकुर के सवाल और जवाब आपने देख लिए, और क्या ये स्थिति ज्यों की त्यों रहने वाली है वो देखना होगा। और
असंध के लोगों से मैं एक अपील जरूर करना चाहूंगी कि आप जाति ना देखिए, आप केवल करनाल ना देखिए, आप सेंटर में देखिए सरकार किसकी है। सेंटर में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और आप अपना विधायक भारतीय जनता पार्टी का बनाओगे तो असंध का विकास हो सकता है, असंध जिला बन सकता है। असंध आज तक लोगों ने केवल यूज किया। असंध को मैं बड़ी गहराई से जानती हूँ, बड़े लंबे समय तक।
आज तक असंध में विकास के नाम पर ज़ीरो प्रगति है। जिस आप एक क्विंटल के विधायक की बात कर रहे हो ना, जो चिल्ला चिल्ला कर कहते हो आप आवाज़ उठाता है, उस उस टक्कर वाले विधायक ने आज तक किया क्या क्या है, उसकी लिस्ट भी थमा दे वो कहीं जाके।
टक्कर भी उसी के साथ है। जब मैं आप एक बताओ जी, विपक्ष में कौन किसको क्या देता है? बाईपास तो बनवाया है, सड़कें भी बनवाई है, आप न्यू ना करो ना जी।
तो इसीलिए इसीलिए इसी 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 इसीलिए हम नहीं चाहते कि विपक्ष का व्यक्ति बैठे और फिर विकास ना हो। अगर असंध का विकास चाहते हैं तो भारतीय जनता पार्टी का कैंडिडेट विधायक बनाइए। अगर आपने देख लिया ना नहीं विकास हुआ क्योंकि कांग्रेस का विधायक था। आ, ये
और तो सरकार कांग्रेस की आ गई तो जी फिर।
अरे रे नहीं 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 भैया अभी क्या है कि उनके अपने बड़े लीडर ही सेट नहीं।
मतलब आप ये भी फाइनल कर रहे हैं भाई सरकार भी भाजपा की आएगी।
भाजपा की सरकार आए, भाजपा का विधायक आए, भाजपा फिर प्रदेश में आए और भाजपा विकास करे और सबका साथ सबका विकास और जो त्रुटियाँ रही, नेताओं की कमियाँ रही, भाजपा के अंदर कई नेताओं में बढ़िया बड़ी कमी रही, वो कमियाँ दूर होने जा रही है।
यदि आपकी ये भविष्यवाणी निकल गई ना जी पूरी, तो बहुत कुछ होने वाला है।
हम्म हम्म। आप ये कह रहे थे कि मैं
मैं मतलब आप उस विधायक को जो लोगों के बीच में रहा है, हम ये नहीं कहते जिले राम बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं, लेकिन शमशेर सिंह गोगी का पिछले पाँच साल में कोई ये नहीं कह सकता, चाहे मैं आपकी भी बात करूं, कोई नेगेटिविटी नहीं है।
मैं मैं साध्वी देवा ठाकुर बड़ी अच्छी हूँ, लेकिन अगर पावर नहीं है तो उस अच्छे का तो घर के अंदर भी सम्मान नहीं होता, पब्लिक में तो कैसे हो सकता है।
टक, टक जी।
अच्छा व्यक्ति है गोगी, पर गोगी अपने पेट्रोल पंप से पैसे लगाकर जनता का विकास, जनता की सड़कें, जनता के नाले, जनता के काम, जनता की खुशियाँ नहीं बांट सकता। उसके लिए पावर चाहिए, सरकार चाहिए, और सरकार उनकी नहीं थी। तो ये बहाना काफी नहीं है और एक क्विंटल का होना काफी नहीं है।
आप न्यू तो बता दो, मान लो कांग्रेस की आएगी फिर क्या होगा?
कैसे ऐसे ऐसे मन में विचार और विकार लेकर नहीं आते साधु संत, पवित्र विचार रखते हैं। <laughs>
लो भाई, हरियाणा के बारे में भी भविष्यवाणी कर दी और असंध के बारे में तो ऐसी कर दी कि आज कई नेताओं को नींद नहीं आएगी। और भाई आर पार की ये लड़ाई है। ये भविष्यवाणी विधानसभा 2024 हरियाणा में बहुत मायने रखने वाली है। और आपसे अनुरोध है कि विवेक से काम लें, शब्दों का कंट्रोल रखें। कोई व्यक्ति यदि अपना कमेंट भी डाले तो एक अच्छी भाषा हो, ताकि उसका किसी के ऊपर गलत प्रभाव भी ना पड़े, और बड़े अच्छे तरीके से अपना कमेंट जरूर डालिएगा, क्योंकि ये बहुत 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 तगड़ी भविष्यवाणी है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।